पेट्रोल पंपल लगी बहानों की कतार जिला मुख्याले में देखने को मिली पेट्रोल डिजल की किल्लत जिला मुख्याले महा समुन में अब पेट्रोल डिजल की किल्लत होने लगी है महासमुन सहर में पाच पेट्रोल पंप है लेकिन चार पेट्रोल पंप सुख सुखे हैं ना वहाँ डीजल है और ना ही पेट्रोल महासमुन के पुलिस वेलफेर पेट्रोल पंप में डीजल और पेट्रोल ही बस बचा है जिसके चलते डिजल पेट्रोल भरवाने के लिए लोग दूर दूर से वहां पहुँच रहे हैं और आज साम तक लाइन लगा कर डिजल पेट्रोल लेने का करम जारी रहा बता दें लोगों के मन में संका भी है कि कहीं आप उर्थी सही नहीं होने के चलते डिजल और पेट्रोल खत्म हो जाएगा तो उन्हें आऊ सकता के समय पर पेट्रोल डिजल नहीं मिल पाएगा इसलिए लोग लाइन लगा कर दो दूर से पेट्रोल पम में पेट्रोल डिजल डल लेने आ रहे हैं जिसके चलते पेट्रोल पम के दोनों तरब पेट्रोल डिजल डलवाने वालों की लंबी का तारिय दिखाई गी करना है और अन्य काम भी है खेती का काम जो है वो ट्रेक्टर से ही होना है और इतना परसानी हो रहा है भी डिजल के लिए बहुत परसानी हो रहा है आगे भी नहीं नहीं मिल पाएगा है मालो हमको डिजल तो उससे खेती में हम खेती समय पर नहीं कर पाएंगे और बहुत सारे समस्या आने वाली है सरकार को ध्यान देना चाहिए कि समय में डिजल मिले किसानों को से डिजल सही समय में उपलब्द कराए हम सरकार से ही चाह रहे हैं कि समय में डिजल मिले किसानों को असुविधा ना हूँ डिजल के लिए और इतनी दूर ना आना पड़े इतना जगा जगा पेट्रोल पम खुल गया उसके बाद भी डिजल नहीं मिलना ये सरकार की असफलता है कि डिजल की उपलब दता अभी खेती किसानी का दीन है सभी किसानों को डिजल का जुरुत है सभी किसान टेक्टर पर निर्भर है तो डीजल के उपलब देता सही समय में उपलब देता किसानों को भटकना ना पड़े